तो बड़ी खबर pakistan से इस वक्त की मिल रही है। Imran Khan पर lahore में नया केस दर्ज कर लिया गया है।
पाबंदी के बावजूद Imran Khan ने रैली बुलाई थी। कल lahore में रैली के दौरान हुए हंगामे के मामले में ये केस दर्ज किया गया है।
और रैली में इमरान समर्थकों की जानकारी मिल पा रही है क्योंकि लगातार समर्थक जो हैं वो सड़कों पर उतर आए। एक समर्थक की मौत हो गई जबकि 13 पुलिस वाले इस पूरी रैली में घायल हो गए थे।
तो बड़ी खबर Imran Khan के ऊपर अब नया केस दर्ज कर लिया गया है। रैली मनाने का जो फैसला था Imran Khan का वो किया गया, लेकिन किस तरह से पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच में झड़प हुई है वो तस्वीर आपके सामने है। और इस रैली में इमरान समर्थक की, एक समर्थक की मौत की बात भी सामने आ रही है।
तो pakistan में अपनी गिरफ्तारी की तमाम खबरों के बीच Imran Khan ने बुधवार को lahore में एक रैली बुलाई
और पुलिस की पाबंदी के बावजूद इस रैली को बुलाया गया। इसमें इमरान के समर्थक पहुंचे, बड़ी तादाद में पहुंचे, लेकिन एक समर्थक की मौत की खबर सामने आ रही है।
घंटों तक Imran Khan के आने का यहां पर लोग इंतजार करते रहे, लेकिन Imran Khan रैली में पहुंचे ही नहीं और उनके समर्थक पुलिस से भिड़ गए,
जिसके बाद Imran Khan के अंडरग्राउंड होने का दावा किया जाने लगा।
Imran Khan की रैली में हंगामा, पुलिस से भिड़े इमरान के समर्थक, भीड़ पर पुलिस का लाठीचार्ज।
भुखमरी के बीच pakistan में सियासी लड़ाई और तकरार बढ़ती जा रही है। मरियम नवाज इमरान को निशाने पर ले रहे हैं तो Imran Khan सरकार को घेरने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे हैं। बुधवार को पूर्वी शहर lahore में pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan की रैली में पहुंचे समर्थकों को तितर बितर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया और आंसू गैस छोड़ी। पुलिस का दावा है कि रैलियां करने पर सरकारी प्रतिबंध का उल्लंघन करने के आरोप में 2 दर्जन समर्थकों को गिरफ्तार किया गया। रोक के बावजूद रैली कर रहे इमरान समर्थकों का जोश इतना हाई था कि पुलिस के सारे इंतजाम धरे रह गए। इमरान के समर्थक बेकाबू हुए तो पुलिस को अपनी गाड़ी लेकर रिवर्स गियर में भागना पड़ा। यानी पुलिस के पास इतना भी वक्त नहीं बचा कि गाड़ी को मोड़ सके। नतीजा, पुलिस को मैदान छोड़कर भागना पड़ा। इससे पहले lahore पुलिस ने पीटीआई के कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज कर दिया।
इसके साथ ही रैली निकालने जा रहे लोगों को वहां से खदेड़ने के लिए उन पर पानी की बौछार भी की गई। पीटीआई ने आरोप लगाया कि पुलिस ने पानी में तेजाब डालकर उन पर फेंका, जिससे कई कार्यकर्ता बुरी तरह से घायल हो गए।
एक पहली मर्तबा pakistan की तारीख में एक कायम मुकाम हुकूमत के दौर में मार्शल लॉ से भी बदतरीन दौर lahore की सड़कों ने देखा। हमारे कई सौ कारकुन गिरफ्तार हैं। हमारे कारकुनों पर केमिकल और तेज़ाब वाला पानी छिड़का गया। शेल्स, एक्सपायर्ड शेल्स आंसू गैस के निशाने लेके मारे गए।
इसके बाद भी जब पीटीआई के कई कार्यकर्ता वहां से नहीं हटे तो उन पर आंसू गैस के गोले दागे गए, जिससे वहां अफरा तफरी का माहौल बन गया। पीटीआई कार्यकर्ता अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागते दिखाई दिए। वहीं पुलिस ने अपनी कार्रवाई जारी रखी और रैली में शामिल कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया। क्योंकि lahore प्रशासन ने पीटीआई को इस रैली की इजाजत नहीं दी थी। इस रैली से पहले ही वहां के प्रशासन ने शहर में धारा 144 लागू कर दी और साथ ही पूरे शहर में अगले 7 दिनों तक रैली ना निकालने का आदेश भी जारी कर दिया। लेकिन इसके बावजूद पीटीआई के सैकड़ों कार्यकर्ता सड़कों पर उतर आए। कई तो अपनी गाड़ी लेकर ही इस रैली में शामिल हुए, जिसके बाद पुलिस का गुस्सा उन गाड़ियों पर भी फूट पड़ा। फिर तो कई गाड़ियों के शीशे चकनाचूर कर दिए गए। उनमें बैठे लोग किसी तरह बाहर निकालकर वहां से भागे। पुलिस के इस एक्शन से पूरा शहर जंग के मैदान में तब्दील हो गया। खबर है कि pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan भी इस रैली में शामिल होने वाले थे।
उधर खबर है कि pakistan में नए तख्ता पलट की तैयारी हो रही है।
और ऐसा इसलिए।